हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे और अपने स्टडी को अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो GANGA NADI ME MILNE WALI प्रमुख नदियों से है, जो हमें भूल जाती हैं, याद नहीं हो पाती जल्दी, याद भी होती हैं तो हम बहुत जल्दी उसे भूल जाते हैं। तो दोस्तों, उस पर मैंने एक ट्रिक बनाया है जिससे आप आसानी से उसे याद कर लोगे और भूलेगी नहीं आपको, और कम टाइम में आप ज़्यादा चीज़ों को याद कर सकते हो, ज़्यादा स्कोर सकते हो। एग्ज़ाम में जैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आप अक्सर ऐसा होता है भूल जाते हो, तो अगर आपको ये ट्रिक याद रहेगी तो आप उसे अच्छे से कर लोगे, ठीक है। तो गंगा में नदी में मिलने वाली प्रमुख नदियाँ जो हैं उनके लिए ये ट्रिक बनी हुई है, ठीक है। ट्रिक क्या है? यशोदा को राम सा कंगन चाहिए। क्या ट्रिक है? यशोदा को राम सा कंगन चाहिए। दोस्तों ट्रिक बहुत अच्छी है। अब देखते हैं इसकी डिटेल क्या है, इसके बारे में देख लेते हैं। ट्रिक क्या है? यशोदा को राम सा कंगन चाहिए, ठीक है। य से हो गया हमारा यमुना, यमुना नदी, स से हो गया सोन नदी, द से हो गया दामोदर नदी, क से हो गया, को से हो गया कोसी नदी, ठीक है। रा से हो गया रामगंगा नदी, म से हो गया महानंदा, ठीक। सा से हो गया शारदा, जिसे काली गंगा बोलते हैं, क से हो गया करनाली, गन से हो गया गंडक, ठीक है दोस्तों। चाहिए जो है ये हमारा साइलेंट है, ठीक। तो ट्रिक क्या है? यशोदा को राम सा कंगन चाहिए, यानी य से यमुना, सो से जो हो गया वो सोन, दा से दामोदर नदी, को से कोसी नदी, रा से रामगंगा नदी, म से महानंदा, ठीक है। सा से शारदा, शारदा नदी हो गया, ठीक। क से करनाली और गन से हो गया गंडक, ठीक है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये ट्रिक? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपना फीडबैक आप लोग ज़रूर दिया करिए, ठीक है दोस्तों। ऐसी ट्रिक और ऐसे ही अच्छे अच्छे कंटेंट पाने के लिए आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। और दोस्तों इसी तरह मैं आपको नई नई ट्रिक देती रहूँगी, अच्छे अच्छे कंटेंट लाती रहूँगी, ठीक है। तो मिलते हैं नए क्लास में नए कंटेंट नए ट्रिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.